तो अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री बी का जो एक्सपांशन है, या हम कह सकते हैं क्वेश्चन थ्री सी में यही पूछा है आपको, for question three B above design the stem and counterfort. तो स्टीम का डिजाइन करना है और काउंटर फोर्ट के लिए भी आपको बताना है काउंट करके, कैलकुलेशन करके। तो जो सेवन मार्क्स का क्वेश्चन है उसमें इतना आपको टाइम नहीं कंज्यूम करेगा जितना आपका फोर मार्क्स में कंज्यूम किया था। Let's start दी, ये ऑलरेडी आपने फाइंड किया हुआ था, फिर भी मैंने एक बार फर्स्ट स्टेप था इसलिए मैंने आपको काउंट करके दिखाया है, बट वो डायरेक्टली आप लिख सकते हो क्योंकि फिर से कैलकुलेशन करने का कोई मतलब नहीं रहेगा, आप डायरेक्टली काउंट कर सकते हो। 40 किलोन्यूटन इंटू मीटर प्रीवियसली हमने फाइंड किया ही था, आप देख सकते हो वहाँ पे। और अब जो मैं बात कर रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे भी मैंने बताया है फिर भी यहाँ बता रहा हूँ। 40 किलोन्यूटन इंटू मोमेंट है, आप एस पी सिक्सटीन का यूज़ कर लीजिए। पेज नंबर 80 आप लिख के रख दीजिए, मैं बताता हूँ आपको पेज नंबर 80 में क्या दिया हुआ है। पेज नंबर 80 कुछ इस तरह से है आपके पास, ये चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे आपके पास M twenty four one five होना चाहिए और टू फिफ्टी आपने कंसिडर किया है thickness of the slab. Okay, तो अब बात करते हैं, हमें 40 किलोन्यूटन इंटू मीटर चाहिए, तो 40 यहाँ से हमें क्या करना है, फाइंड करना है। ओके, तो अब देखते हैं 40 के लिए हमें क्या मिलता है। तो let us assume के मैं 12 एम एम का बार फाइंड आउट करता हूं, तो 40.49 यहाँ देख, आप अगर देख सकते हो तो 220 M M centre to centre आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। तो ना आपको ए एस टी फाइंड करना है, ना आपको पी टी फाइंड करना है, directly you can find the spacing between two bars and with diameter. तो डायमीटर के साथ ही आप डायरेक्टली स्पेसिंग की बात कर सकते हो for the resisting of moment. तो ये चीज़ आप डायरेक्टली कर सकते हो। फिर से 40 के लिए हमने फाइंड किया है 12 एम एम का diameter, 220 M M centre to centre spacing दिया हुआ है। और ये चीज़ आपको अगर एफ ई टू ट्वेंटी है, F E, F E four one five है और एफ सी के ट्वेंटी है, तभी जाके आपको काम आएगी। नेक्स्ट पेज में आपको 25 नहीं देते एग्जाम में, जितना मेरा एक्सपीरियंस है उस हिसाब से कभी नहीं देते हैं, फोर वन फाइव और एम ट्वेंटी ही देते हैं। बट फॉर एग्जांपल कुछ भी दिया है तो भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ से एस पी सिक्सटीन से वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हो। तो पेज नंबर याद कर लीजिएगा, 80 नंबर का पेज है। तो यही चीज़ मैंने लिख दी है 220 M M centre to centre. अब बात करते हैं स्टेप नंबर 3 की, मोमेंट एट मिड। अब मोमेंट एट मिड के लिए क्या करना है, उनका हाफ कर देना है। जो आपने यहाँ पे प्रोवाइड किया ट्वेंटी टू ट्वेंटी एम एम, उनका हाफ करना है, मतलब कि जो 40 था वो मोमेंट आपका हो गया 20। तो फिर से आप एक बार वही पेज नंबर 80 में आप देखोगे और 20 किलो न्यूटन के लिए आप देखोगे तो मिनिमम वहाँ पे आपको मिलेगा 25 किलो न्यूटन इंटू मीटर। तो वो 25 के लिए आपने 8 एम एम से कम नहीं रखना है, इसलिए मैंने 8 एम एम का बार देख-, दिखा दिया है, वो आप चेक कर सकते हो। वही पेज नंबर 80 पर 160 M M centre to centre आपको मिल जाएगा। तो ये स्टेप हुए 4 कंप्लीट।
अब बात करते हैं मेन स्टील के बाद डिस्ट्रीब्यूशन स्टील की। तो डिस्ट्रीब्यूशन स्टील मिनिमम हम रखते हैं पॉइंट ट्वेल्व परसेंट, बट यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखना है, ट्वेल्व परसेंट मतलब वो आपको याद ही होगा, पीटी के बाद एएसटी मिलता है, एएसटी क्या मिलता है point twelve hundred B into D. But चीज़ जो हम भूल जाते हैं एग्जाम में वो होता है डी एवरेज। डी एवरेज इसलिए क्योंकि हमने जब भी बात करते हैं कि मिनिमम परसेंटेज तो आपका क्रॉस सेक्शन फुल आता है, और यहाँ पे आपको डेप्थ क्या है, यहाँ पे 200 है, यहाँ पे 300 है, तो उन दोनों का एवरेज निकाल के आपको काउंट करना होगा। तो इस हिसाब से आपको point twelve divide by hundred thousand three hundred plus two hundred divide by two, the average of two depth, क्योंकि 300 और 200 का आपको एवरेज निकालना है, उस हिसाब से आपको आंसर मिल जाएगा 300। अब स्पेसिंग की अगर बात करें हैं तो थोड़ा बहुत आपको आसानी हो जाएगी अगर याद कर लेंगे। एट एम एम का फाई है, अगर एट एम एम डायमीटर का हम बार यूज़ करते हैं तो उनका एक एरिया होगा वो फिफ्टी एम एम स्क्वायर होगा। आप चाहे तो कर सकते हो pi by four into eight square, तो आपको नियर अबाउट फिफ्टी मिल जाएंगे। तो हमें क्या करना है, स्पेसिंग डायरेक्टली फाइंड करने के लिए थाउजेंड इंटू जो सिंगल एस टी है, सिंगल मतलब एक बार का एरिया फिफ्टी है, और डिवाइड में क्या कर देना है आपको नंबर ऑफ जो टोटल एस टी चाहिए वो, तो यहाँ से आपको डायरेक्ट स्पेसिंग मिल जाएगी। तो आपको नंबर ऑफ बार्स फाइंड करने की जरूरत नहीं होगी एवरी टाइम, और डायरेक्टली आप लिख सकते हो एट एम एम का one sixty M M centre to centre आपको डिस्ट्रीब्यूशन स्टील प्रोवाइड करना होगा। फिर से स्पेसिंग की बात कर दूं, थाउजेंड इंटू ए एस टी मतलब कि एक बार का एरिया, अगर आप फॉर एग्जांपल सिक्सटीन करते हो तो यहाँ आंसर होता है आपका टू हंड्रेड। वो थोड़ा बहुत आप याद कर सकते हो, यहाँ आप फाइंड कर सकते हो। मैंने यहाँ लिख दिया है A S T fifty M M square. Total A S T आप डिवाइड कर दीजिए, यहाँ से आपको वैल्यू मिल जाएगी। और याद करिएगा अगर आपको आंसर मिला वन सिक्सटी फाइव तो आपको प्रोवाइड करना है one sixty, one sixty two provide करना है वन सिक्सटी, वन फिफ्टी eight provide करना है वन फिफ्टी, उससे कम करना है स्पेसिंग, वो चीज़ भी एक ध्यान में रखिएगा। तो यह हुआ step number six distribution steel का। अब बात करते हैं चेक फॉर शियर। तो शियर में मैंने आगे भी बताया, अगर डेप्थ हम कम रखते हैं तो शियर की रिक्वायरमेंट आपको कहीं ना कहीं तकलीफ हो सकती है। तो इसीलिए हमने क्या किया था, डेप्थ ऑलरेडी ज़्यादा ही हमने रखी हुई थी। वो चीज़ आपको बताता हूँ कहाँ काम आने वाली है। तो सबसे पहले तो V U W L by two ही होता है, और यहाँ पे वन पॉइंट फाइव फैक्टर इसलिए मल्टीप्लाई किया है डिज़ाइन के लिए। तो डब्ल्यू ऑलरेडी थर्टी फाइव था हमारा प्रेशर वैल्यू जो था, और टू पॉइंट सेवन कहाँ से ले आए हम, तो टू पॉइंट सेवन इसलिए लाए हैं, तो हमने एज्यूम कर दी width of the counterfort जो है वो है पॉइंट थ्री। तो थ्री मीटर हमने ऑलरेडी फाइंड किया था, थ्री थाउजेंड एम एम या three metre for the spacing between two counterforts. तो वो चीज़ अगर आपको थ्री माइनस पॉइंट थ्री, तो पॉइंट थ्री हमने माइनस कर दिया, तो इफेक्टिव जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस मिला वो मिला आपको टू पॉइंट सेवन मीटर। तो टू पॉइंट सेवन मीटर की अगर हम बात करें तो यहाँ पुट कर दिया, वैल्यू आपको मिल गई है सेवेंटी किलो न्यूटन।
अब टाउ we, tau we मतलब क्या है, कितनी रिक्वायर्ड है आपको शियर स्ट्रेस। याद रखिएगा टाउ वी का मतलब है वी रिक्वायर्ड शियर स्ट्रेस, कितना चाहिए आपको, तो V U by B D. अब देखो डेप्थ जितनी ज़्यादा होगी, याद रखिएगा डेप्थ जितनी ज़्यादा होगी ये वैल्यू उतनी कम होगी, क्योंकि ये डिवाइड में है। तो अगर आप 150 करते हो तो ये वैल्यू आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो अब जो मिल रही है वो पॉइंट एट ट्वेंटी एट है। अगर आप चाहो तो 150 से आप काउंट कर लीजिएगा, ये वैल्यू आपको ऑलमोस्ट पॉइंट थर्टी एट के अराउंड मिल जाएगी। अब बात करते हैं एम यू आपने फाइंड किया था 40 किलो न्यूटन इंटू मीटर। क्यों हम एम यू की बात करते हैं? टू फाइंड दी पीटी, क्योंकि बिना पीटी, बिना काउंट किए ये पीटी को अगर आप काउंट नहीं करते तो टाउ सी आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि टाउ सी होगा तो ही आप पेज नंबर 73 से आप टाउ सी फाइंड कर सकते हो पीटी के बाद ही। तो before that we want to find the PT value. Okay, so सबसे पहले M U by B D square forty into ten to six thousand two fifty square that is point sixty four. अब आपको करना है पेज 48 में, पेज नंबर 48 आप देख सकते हो M U by B D square और ये चीज़ है आपके लिए 415। तो 415 और F M U B D square, तो M U by B D square की जो वैल्यू मिल रही है वो है आपके पास पॉइंट सिक्सटी फोर। तो पॉइंट सिक्स के अराउंड अगर आपके पास वैल्यू है तो वो आप कर सकते हो। यहाँ पे पॉइंट सिक्सटी फाइव दिख रही है, four one five, point seventeen percent आपको आंसर मिल जाएगा, पॉइंट सेवनटीन परसेंट। ओके, तो zero point seventeen percent is your P T. Now point sixty four के लिए मैंने कर दिया है पॉइंट नाइनटीन। ओके, तो वो पॉइंट सेवेंटी या पॉइंट नाइन्टी आप कर सकते हो। पॉइंट नाइनटीन इसलिए किया है कि वो वैल्यू आपका थोड़ा बहुत पॉइंट सिक्स से आगे था, इसलिए तो पॉइंट नाइनटीन परसेंटेज मैंने कंसीडर किया है। अब फिर से आप पेज नंबर 73 में टाउ सी फाइंड कर सकते हो, पॉइंट थर्टी आपको मिल जाएगा वहाँ से। अगर फिर भी कोई मुश्किल आ रही है ये फाइंड करने में तो आगे जो वीडियो है जहाँ पे हमने टाउ सी फाइंड किया था स्टीम के लिए, आगे भी एक बार फाइंड किया हुआ है, वो देख लीजिएगा। आपको पीटी और बस पीटी और आपके पास जो भी एम ट्वेंटी ग्रेड है तो आप एम ट्वेंटी के सामने देख लीजिएगा, पॉइंट थर्टी मिल रहा है। अब मैं मेन इंपॉर्टेंट चीज़ पर आता हूँ। अगर आपने यहाँ पे पॉइंट थर्टी एट मैंने बताया ना आपको वन फिफ्टी अगर रख दोगे यहाँ पे तो पॉइंट थर्टी के बदले वहाँ पे आपका आंसर आ रहा था पॉइंट थर्टी एट। तो अगर पॉइंट थर्टी एट आएगा, ये टाउसी है वो हमारा अवेलेबल शियर स्ट्रेस है, कितना रेजिस्ट कर पाएगा ये है। अगर आपका आंसर थर्टी एट आता है, रिक्वायरमेंट आपकी अवेलेबिलिटी से ज़्यादा हो जाएगी तो फेल हो जाएगा शियर में, इसलिए, इसलिए डेप्थ हमें ज़्यादा ही प्रोवाइड करनी होती है। तो अब टाउ भी अगर मैं बात करूं 250 से मैंने काउंट किया था तो पॉइंट ट्वेंटी एट के करीब करीब मिल रहा था, पॉइंट ट्वेंटी एट मिल रहा था। उस हिसाब से ये जो आपका सेक्शन है वो सीयर में क्या है, सेफ है, तो no need to any modification in depth. तो ये चीज़ आप याद कर सकते हो। और एग्जाम के लिए अगर एक बात और करूं, बाय मिस्टेक कोई भी तरह से अगर आपकी वैल्यू ये नहीं आ रही है तो एनी how tau C आपको इंक्रीज कर देना है, क्योंकि वो पीटी पर डिपेंडेबल है। क्या है, पीटी पर डिपेंडेबल है, तो वो पीटी पर डिपेंडेबल है तो पीटी आप क्या कर दीजिएगा, इंक्रीज कर दीजिएगा। और यहाँ से आपको पॉइंट थर्टी के बदले पॉइंट थर्टी थ्री या पॉइंट थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स जितना चाहिए वो लिख दीजिएगा, अगर ये चीज़ आपको चाहिए तो। और ये चीज़ ज़रूरी है, अगर आपका सेक्शन सेफ होता है तभी आपकी डिज़ाइन सक्सेस होती है। हाँ, एग्जाम में ऐसा नहीं है कि अगर नहीं जाती है सेफ तो आपको मार्क्स कट नहीं होते, बट फॉर, अ, हमेशा पॉजिटिवनेस के लिए अलग से मार्किंग आपको मिल ही सकते हैं। अब जो last design of counterfort थोड़ा बहुत मुश्किल है बट आसान हो जाएगा। सबसे पहले करना क्या है, एक आपको ये जो स्टीम आपने ड्रॉ किया है that is point thirty and point two, ये आपको ड्रॉ करना है। फिर क्या करना है, पॉइंट टू यहाँ से है, पॉइंट टू यहाँ से छोड़ के फिर एक ट्रायंगल प्रेशर फोर्स आपको फाइंड करना है। ये जो स्पेसिंग है 2.7 मीटर का, ये स्पेसिंग आपका कितना है 2.7 मीटर का, ये आपको ऑलरेडी मैंने बता दिया है किस हिसाब से आपको 2.7 मिल रहा है, ऑलरेडी थ्री माइनस पॉइंट थ्री करके दिखाया था। अब ये ट्रायंगल कन्वर्ट कर दीजिएगा, पूरा यहाँ से यहाँ खींच लेगा, इनको नाम दे दिया है ए और यहाँ ये जो नाम है आपका बी। तो ए हमें फाइंड करना है, क्या करना है, ए हमें फाइंड करना है। तो उससे पहले हमें रिक्वायर्ड होगा आपका थीटा। ये थीटा कितना हो रहा है, तो 2.5 डिवाइड बाय 5.5। 2.5 किसका है, ये हुआ, क्यों 2.5 हुआ, ये पूरा 2.7 है, उसमें से 0.2 जैसे यहाँ है यहाँ है तो ये भी 0.2 होगा, तो ये 2.5 होगा। ये समझ में आ गया तो 2.5। और ये चीज़ आपको ऑलरेडी हमने बता दी है 5.5 की, क्योंकि ये जो हाइट थी आपको दी गई है 5.5, तो 5.5 दोनों का रेशियो ले लेंगे और 10 इनवर्स कर दीजिएगा तो 26 समथिंग आपको आंसर मिल जाएगा। अब यही चीज़ आपको यहाँ पे भी काम आ सकती है, यही थीटा आपको यहाँ से भी काम आ सकता है, बी बाय ए हो सकता है, क्योंकि थीटा तो रिमेन कांस्टेंट, क्योंकि ये ट्रायंगल तो सेमी फॉर्म हो रहा है, तो यहाँ से क्या कर सकते हैं हम, B by A, B by A. तो यहाँ से हमें फाइंड करनी है वैल्यू ऑफ ए, तो ए को आपने यहाँ लिया, टेन थीटा को डिवाइड में कर दिया, तो पॉइंट फोर ये कांस्टेंट क्यों हो गया, क्योंकि point two plus point two point four हो गया। अब हमें चाहिए ए, तो जिससे वो पॉइंट एट मीटर मिल रहा है।
अब क्या कर सकते हैं, ये जो परपेंडिकुलर लाइन्स है, ये जो परपेंडिकुलर लाइन्स है वो डी वन, डी टू और डी थ्री इफेक्टिव डेप्थ है। ये क्या है, इफेक्टिव डेप्थ है आपकी। तो अगर मैं बात करूँ y equal to two point five metre, मतलब 2.5 मीटर है, तब आपको डी वन की वैल्यू अगर मैं बात करूँ, क्योंकि ये डेप्थ यहाँ मैंने लिख दी है 2.5, 2.5 और देन लास्ट 2.5, तो ऊपर से अगर आप आ रहे हो 2.5, 2.5, तो टोटल जो आपकी 7 मीटर के करीब करीब थी, तो 7 मीटर आप कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पे 2.0 मीटर कर देते हैं, ऊपर से लेते हैं तो डी वन है ऊपर, डिवाइड में 2.5 प्लस 0.8 कहाँ से आया, तो 0.8 जो है ए की वैल्यू है, यहाँ से 0.8 तो फिक्स है आपका, और 2.5 आपने कंसीडर किया है, तो यहाँ आते आते टोटल जो आपका ये जो हाइट है वो 0.8, ये 0.8 प्लस 2.5, तो 0.8 प्लस 2.5 और डी वन आपका डायमेंशन है, तो डी वन यहाँ से आपको मिल जाएगा 1.45। इसी तरह से अगर 5 मीटर की बात करें तो पहले तो 3.3 जो जो यहाँ मिला था हमें 3.3 प्लस उससे 2.5 ऐड कर दिया और उनके साथ साइन थीटा, फिर से 3.3 प्लस 2.5 और सेकंड जो आपको लास्ट चांस, जो लास्ट वेट थे हाइट है वो 2 मीटर है, तो वहाँ से आपको 3.43 मीटर मिल जाएंगे। अब जो मैक्सिमम प्रेशर होगा वो होगा बेस पर, कितनी हाइट है 7 मीटर, तो वो होता है thirty seven point thirty three sixteen into seven. तो लोड पर मीटर, क्योंकि तीन, तीन मीटर की आपकी क्या है स्पेसिंग है, तो यहाँ से आपको ट्रिपल वन आंसर मिल जाएगा, that is your W, small W हम कह सकते हैं यूडीएल। तो मोमेंट की वैल्यू अगर बात करें तो मोमेंट क्या होगा, ये आपका फोर्स है, ये आपका फोर्स है इनटू ये आपका डिस्टेंस है, तो इन दोनों को साथ में लिखते हैं तो टू इंटू थ्री तो सिक्स, डब्ल्यू आपके पास है, H into H H square, तो यहाँ लिख दिया है, तो टोटल मिला के आपको मिल रहा है nine one zero kilometre into metre. वहाँ से आपको M U by B D square मिल जाएगा point twenty six. P T यही चीज़ फोर्टी सेवन में आपको दिखाई गई है, zero point zero one percentage आपको पी टी मिल रहा है, बट मिनिमम जो पी टी चाहिए वो है पॉइंट टू जीरो फाइव की। तो यहाँ से ये चीज़ आपको page number forty seven I S four five six में मिल जाएगी। इसलिए पॉइंट मिनिमम पीटी आप F E two F E four one five और एम ट्वेंटी की बात करते हो मिनिमम पीटी है point two zero five percent. तो यहाँ से बात करते हैं ए एस टी की, तो बी इंटू डी, और डी जो है वो है आपका थ्री फोर थ्री जीरो।
3430 कहाँ से आया, लास्ट में आप देख लीजिएगा, मैं पेज फिर से आपको दिखा रहा हूँ। 3430, this is your 3.43, that is nothing but 3430 in mm। Last में बॉटम में आपको जो मिल रही थी डेप्थ वही, तो यहाँ से आपको आंसर ए एस टी का मिल जाएगा। और ये एज अ बीम हम कंसिडर करते हैं तो जो आंसर आपको लिखना है वो लिखना है आपको in number of bars with diameter. याद रखिएगा जब आप बात करते हो स्लैब की तो आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, डायमीटर प्लस स्पेसिंग की बात कर सकते हो। यहाँ हम बीम की बात करते हैं तो बीम में क्या होता है, नंबर ऑफ बार और आपकी जो भी डायमीटर होते हैं एरिया सॉरी बार का, वही हम लिखते हैं। तो सेवन नंबर्स मिल गए ट्वेंटी एम एम बार के। नंबर ऑफ बार्स फिर से अगर आप फाइंड करना चाहते हो तो टू वन वन जीरो और एक बार का आंसर होगा थ्री वन फोर, क्योंकि हमने ट्वेंटी कंसिडर किया है। तो यहाँ से seven number of twenty M M bar आपको मिल जाएंगे। और इसी तरह से अगर आप फोर पॉइंट फाइव मीटर और उससे भी आगे जाते हैं हम तो कर सकते हो, बट एग्जाम में आपको कोई करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे मैंने लिखा था सेवन बार ट्वेंटी एम एम का, तो फोर पॉइंट फाइव में मैंने अप्रोक्सीमेटली लिख दिया है फाइव ट्वेंटी एम एम, क्योंकि यही चीज़ आप तीन बार दोहराओगे तो आपका टाइम इतना ही ज़्यादा जाएगा। M U upon B D square से वही चीज़ आपको फिर से रिपीट करनी होगी। अगर आप चाहते हो कि मैं फुल्ली वो लिखूं तो वो पॉसिबल नहीं होगा एग्जाम के लिए। सिमिलरली अगर 2.5 मीटर की बात करूं, जो ऊपर से 2.5 मीटर था वहां पे अगर मैं बात करूं तो 320 लिख दीजिएगा। तो यही चीज़ आपको एग्जाम में भी करनी होती है, थोड़ा बहुत स्मार्ट वर्क आपको करना होगा, तब जाके पेपर कहीं ना कहीं आपका कंप्लीट हो पाएगा, नहीं तो कंप्लीट हो पाएगा नहीं। तो ये चीज़ थी काउंटर फोर्ट में। अब आप कंपेयर कर सकते हो दोनों को, काउंटर फोर्ट और, अ, जो कैंटिलीवर रिटेनिंग वॉल थी, तो आपको कैंटिलीवर, कैंटिलीवर वाला पोर्शन बहुत आसान लगेगा आपको। ये मेरी पूरी एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ। तो इसीलिए हम काउंटर फोर्ट से ज़्यादा कहीं ना कहीं जाते हैं कैंटिलीवर रिटेनिंग वॉल में। बट फिर भी अगर आपको चाहते हो तो ये आपको मैंने लिखा दिया है पूरा, फिर भी कोई डाउट है तो व्हाट्सअप कर दीजिएगा, वही मिनट्स का जहाँ पे आपको डाउट है स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, जैसे ही मैं डायरेक्टली वही चीज़ आपको रेफर करके बता सकूँ। तो thank you once again for the watching this video.